हालो डियर स्टुडिंस मैं हूँ धवल ठाकूर वेलकम टू नॉलेज शायफ आज हम एकनॉमिक्स में 10 स्टांडर के लिए कंजीमर राइट्स स्टार्ट करने जा रहे हैं तो बचो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आगे बढ़ने से बहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अस वडियो को अपने फ्रेंज के साथ जरूर शेयर कीजेगा और आप बहुत कुछ इस चाप्टर से सिख सकते हैं और लेड़ी आपने बहुत सारी चीज़े इस चाप्टर से या यह जो पॉइंट है आज का जो हमारा कूर कंसप्ट होगा उनके बारे में बहुत सारी चीज़े ऐसे होंगी जिनके बारे में आप अल्लेड़ी जानते है तो शिरू करता है हम हमारा chapter consumer rights तो बचो सबसे पहले हम discuss करेंगे कि market क्या है market place क्या होता है तो जैसे कि बचो हम जानते हैं traditionally market का मतलब क्या होता है एक ऐसा place एक ऐसी जगर जहांपर buyer और seller मिलता है और product exchange करता है बट अगर हम current scenario की बात करें जहांपर सब कुछ इतना जादा change हो रहा है तो अगर हम market को एक place के form में define करें तो ये थोड़ी सी उसकी limited definition हो जाएगी हम market का जो scope है उससे limited कर रहे हैं तो बचो आज के इस situation में हम market को ज्यादा बैटर तरीके से कैसे define कर सकते हैं क्या कह सकते हैं हम कह सकते हैं that market is an arrangement arrangement क्यों क्योंकि ये physical भी हो सकता है और ये virtual भ purchase करता है वो service avail करता है और जो mode है जो क्या कहता है ये physical भी हो सकता है like traditional markets और virtual का मतलब है जैसे हम online कुछ भी products purchase करते हैं services avail करते हैं so what is market market is an arrangement through which a buyer and seller they can exchange goods and services for a consideration I hope आपको marketplace का मतलब समझ में आ गया होगा क्योंकि जब हम इस marketplace की बात करते हैं तो इसमें जो primary role है वो parties का आ जाता है एक होता है consumers जो बहुत ज़ादा consumers are large in numbers बहुत ज़ादा है consumers और अगर हम suppliers sellers की बात करते हैं तो बुच्छो यहाँ पर sellers का number भी बहुत ज़ादा होता है तो ये जो chapter है ये chapter किस बार में है consumer rights अब ये कहानी कहां से आगी तो हमने जब से पढ़ना जहनता नायक movie शायद से आपने देखी हो या उसकी कुछ clips आपने देखी हो जहां पर जो एक seller होता है एक ration shop वाले का example दिया चाहता है जिसमें वो ration shop वाला क्या करता है दो या 5 लिटर का जो kerosene kerosene I hope आपने नहीं सुनाओगा बिल्कुल नहीं सुनाओगा petrol diesel के जमाने में आप क्य जानों kerosene क्या होता है तो वो भी as a fuel ही use किया जाता था आपके लिए इतना काफ योगा जानना तो बचो उसमें 5 लिटर क्या जो measurement का unit था उसमें आप ऐसे कुछ भी क्या कहते है 5 लिटर quantity insert कीजिए या कैसे भी quantity insert कीजिए उसमें सिफ 2.5 लिटर ही आता था और जो ration shop वाला जैसे जबसे products बनना स्टार्ट हुए है या जबसे यह business start white trade स्टार्ट हो रहा है तब से यह काम चलते ही आ रहा है तो यह जो traders होते हैं यह जो sellers होते हैं they are large in numbers but they are united और on the other hand अगर हम consumers की बात कर ले तो यह जो consumers है वो भी large in numbers है but they are scattered सब बिकरे हो है वो कभी भी अपने rights के लि गड़बड का फाइदा उठाते हैं कुछ sellers सारे sellers ऐसे नहीं करते हैं कुछ sellers ऐसे होते हैं जो अपने आपको wrong घलत practices में involve कर लेते हैं और customers को cheat करते हैं अब customers को अगर cheat किया जा रहा है marketplace पे हम तो सुनते भी हमने लेखा भी होआ है कि ग्रहाग राजा है consumers king and king never bargains ऐसे ऐसे taglines लिखके consumers को क्या कहते हैं morally उन्हें suppress किया जाता है कि नहीं वो bargain न करें ऐसा कुछ नहीं है bargain करना आपका क्या कहते है जन्मसिद्ध दिकार आप जरूर bargain कीजेगा तो इस chapter में बचों यही पढ़ने वाले हैं कि consumers के rights क्या क्या है consumers के rights क्या हैं ताकि वो अपने rights को use करके वो आपको protect कर रख सके किसे protect रखना है consumers को अपने आपको sellers से जो market में जो wrong practices चल रही है इन सारी चीज़ों से customers को consumers को अपने आपको protect रखना है और इन सारे protection के लिए जो mechanism work करता है जो कुछ rights basic consumer rights provide करता है आज के इस election में हम उन basic consumer rights को पढ़ने वाले हैं तो भचों ध्यान से marketplace क्या है वैसे तो मैंने आपके सामने सारी चीज़े रख लिए हैं बट फिर भी officially formally कुछ यह से देख लेते हैं so marketplace refers to a physical or virtual space जैसे मैंने आपको बताया Sunday market, Monday market, weekly market, एक proper location होती है along with that virtual place को भी हमें recognize करना होगा as a market in current situation where the goods and services are bought and sold ऐसे place को हम क्या कहते हैं बचो market कहते हैं जी सर य need for consumer protection यह भी मैंने आपके सामने discuss कर लिया कुछ points PPT के points से देखते हुए समझते हुए चलते हैं so exploitation in marketplace happens in various ways अब यह जो consumers का exploitation है it happens in various ways कौन-कौन से ways है मैंने आपको कुछ discuss की कुछ यहाँ पर list रहुट है explanation को concept को complete पढ़ता है for an example sometimes traders include in unfair trade practices अब यह unfair trade practices क्या-क्या है for an example shopkeeper weights less than what actually they should 5 kg के लिए अगर आप कुछ sugar 5 kg शक्कर लेने गए उन्होंने आपको 4 kg 900 ग्राम 100 ग्राम शक्कर गायब 50 ग्राम गायब आदा किलो गायब weight कम करना right अगर हम gold की अगर बात कर ले gold की बात कर ले तो gold जो sell होता है pure gold 24 carats का होता है फिर इसके बाद जो ornaments बनते है वो 22 22 carats में बनते हैं hallmarks बगेरा होता है तो उसमें भी क्या करता है जो sellers है वो जो लिखा हुआ होता है उससे कम quantity of gold उसमें mix करते हैं चावल में white color के पत्थर add कर दिये जाते हैं गिहू में भी कुछ चीज़े add कर दी जाती है जिनका color उसके जैसा है weight जादा रिखे ऐसे सारी wrong practices स customers को marketplace पे cheat किया जाता है और customers के साथ होने वाली इसी cheating को रोकने के लिए consumer rights, consumer moment की जरूरत है तो बचो when traders charges what they were not mentioned before and when adulterated और defective goods are sold in market इन सारी practices से customers को बचाने के लिए consumer rights, consumer moment की जरूरत है I hope आपको ये information समझ में आ गई होगी जी तो बचो आगे बढ़ता है अब हम अब हम discuss करेंगे basic consumer rights, basic consumer size यहाँ पर मैंने कुछ I think so 5, 2, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 rights mention किये हैं और भी हैं एक दो जिने आप पढ़ सकते हैं बट आज की session में we will discuss this 6 basic consumer rights, so let's start with the first right जो है बचो right to safety, अब ये right to safety क्या है तो बचो right to safety ये बताता है कि अगर कोई भी consumer वो goods या वो service purchase करता है तो वो goods या वो service उस product वो जो product वो use करेगा उससे वो customer safe रहना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने रातो रात नया phone खरीदा चार्जिंग में रखके सोय थे और दिवाली का बम बाद में फटा वो phone पहले फट गया तो ये भी एक जो cars आने लगी हैं उन सब में six airbags compulsory कर दिये हैं government ने ये सारी चीज़े क्या ensure करती है right to safety जो customer वो product use कर रहा है वो customer safe होना चाहिए वो product को use करने से उस customers की life पे कुछ भी adverse effect नहीं होना चाहिए is it clear bike चलाते समय helmet पहनना है car चलाते समय cell belt पहनना है ये सारे standards क्या ensure करते है right to safety for the consumers जो वो product use कर रहे हैं तो बचो right to safety ये हमारा पहला consumer rights है देखते हैं क्या कहता है consumers have a right to protect against goods and services that are hazardous to their health or safety बीच में याद होगा आपको आप सब की प्यारी मैगी बंद हो गई थी क्यों बंद हो गई थी मैगी क्योंकि उसमें lead का content जो prescribed वे उससे थोड़ा सा जादा था तो lead का content अगर खाने के product में prescribed limit से जादा है तो वो dangerous हो सकता है human wings के लिए इसने maggie pair band लाए गया था फिर नेसले वालों ने गिया क्या उसमें necessary changes किये और उसके बाद मेरी maggie आपकी maggie वापस से market में reintroduce हुई so ऐसे कोई भी element जिससे customers की life को danger हो सकता है ऐसे सारी चीजों से customers को protect करना ह है right to safety right जिसे बहुत सारे products जो dangerous है जिसमें poison हो अगरा होता है perfumes हो अगरा होता है उन सब पे arrows अगरा लिखा होता है कि keep out of reach of children's बचों की पहुँच से दूर रखे फिर जहां आग से दूर रखे keep the product away from direct sunlight ऐसे सारे जो instructions बहुत सारी चीज़े हम देखते हैं तो जो customers की safety insurance करते हैं वो सारी चीज़े customers के protect करने के लिए बहुत ज़रूरी है और यह सारे हाते हैं under right to safety clear बच्चों so the product should meet certain safety standards consumers should be informed about potential risk बहुत सारे products पे लिखा भी होता है कि अगर आप allergic है XYZ medicine से या XYZ चीज़ों से तो आप वो product को consume न करें कुछ products या कुछ products ऐसे होंगे जिन पर specifically लिखा होगा कि यह pregnant ladies के लिए नहीं है यह बच्चों के लिए product नहीं है तो ऐसे सारी चीज़े जो customers की safety ensure करते हैं वो सारे standards या वो जो सारे applications है वो क्यों हो रहे हैं just because of this basic consumer right right to safety क्या यह clear है जी बच्चों आगे बढ़ते हैं आपने देखा होगा यह side में यह just photo में पेस्ट की हुए है यह भाई साब मतलब देखो एकदम helmet भी पहना हुआ है उन्होंने है right suit भी पहना हुआ है और कार चला रहे है हाँ यह safety standards को meet कर रहे हो सकता है शायद से वो कोई race कर र information यह सारे rights में कुछ information होगी जो आपको लगी कि सर आपने यह तो वहां पर भी बोली थी यह यहां पर भी बोली थी specific points पर ध्यान दीजिएगा this right to information यह क्या गयता है कि customer को पूरी information होनी चाहिए regarding the product, regarding the price of product, regarding the manufacturing date, expiry date, content, जैसे हम कोई भी product देखते हैं अगर आप bread भी लेने है कितना protein है, कितना fat है, कितना saturated fat है, सब कुछ पूरी information label पर लिखी होती है, date of manufacturing, date of expiry, यह सारी चीज़े क्या ensure करती है, all those things ensures consumers को पूरी information मिले regarding product, is it clear and that is what is called as right to information, so consumers have right to receive accurate and complete information about the product and services they purchase, जो भी product or service purchase करें, उसकी पूरी information आप तक पहुँचनी चाहिए, क्या क्या होना चाहिए, this include clear and trustful labeling, advertisement, disclosure, relevant details such as ingredients, pricing, terms of use, date of manufacturing, expiry date, सब कुछ उस product के बारे में उस product के label पे होना जरूरी है, वरना अगर government यह सारी चीज़े strictly ensure या implement न करें, तो शायद से आपको पता ही नहीं चल रहे हो, उसमें कितना content क्या है, is it clear? So all these right ensures better products which are offered to public, right, वरना जो sellers है, वो कुछ भी बना कि कुछ भी sell करेंगे, right, जैसे recently आपने Bonvita वाला case भी देखा होगा, कि Bonvita को as a wrong product, क्या कहते है, market किया जा रहा है, उसमें इतना content तो sugar का ही है, जैसे हम Pepsi Coke वग वगरा से related भी देखत होता है, जो किसी भी human being को बिमार, बहुत जादा बिमार कर सकता है, regular consumption उसका, तो क्या होता है यहाँ पर, उस product में, क्या-क्या चीज़े मिली हुई है, वो सब कुछ बता दो customers को, और customers फिर भी consume करना चाहता है, तो फिर कुछ नहीं हो सकता, but customers को information पूरी मिलने चाहिए, clear ब right, क्या offer करता है, कि अगर customer को कोई product purchase करना होगा, उसे अच्छा लगता है, उसकी choice का है, तो ही वो खरी देगा, आप जबर जस्ती उसे वो product sell नहीं कर सकते है, is it clear, आपके पास variety of options available होने चाहिए, किसी भी product को purchase करने से पहले, अगर आप उसमें से अगर आपको कोई product नहीं करता, उसकी price जादा है, color match नहीं हो रहा, कोई भी reason है, if a consumer is not accepting that product, तो seller उसको compulsory sell नहीं करेगा, is it clear, देखते है, consumer have a right to, the consumers have a right to a variety of options in marketplace, this means they should not be limited to a single product or service, should have freedom to make choice based on their preferences and needs, जैसे अगर हम current situation की बात करें, तो कि अगर हमें mobile phone purchase करता है, तो हमारे पास एक ही company है, क्या, नहीं है, हमारे पास various options है, अगर हमें laptop purchase करना है, we have various options, हमें shoes purchase करना है, we have various options, हमें instant noodles काने, क्या मैंगी इकलावता option marketing में available है, नहीं है, we have various options, उसमें आप अपनी life, आप अपनी choice, preferences के accordingly product select कर सकते हो, and that is what right to choose is all about, क्या ये clear है, जी बचो, अगले right की दरफ बढ़ता है, that is right to be heard, right to be heard मतलब consumer बोलेगा, consumer कहेगा, और जो seller है, वो consumer की बात सुनेगा, अब वो feedback के form में हो सकता है, वो complain के form में हो सकता है, बट जो seller है, उसे customer की बात सुननी आपके product में क्या अच्छा है, क्या बुरा है, ये सारी चीज़े customer express कर सकता है, and that is what is right to heard, ध्यान से लिखे, consumers have right to express their opinions, concerns, and complain about the product and services, customers के कुछ concern है, कुछ complaints है, कुछ feedback है, तो वो सब कुछ customers क्या कर सकता है, express कर सकता है, is it clear, business should have mechanism, अब business को क्या करना है, बिजनस के पास कुछ ऐसा तरीका होना चाहिए, जिससे वो customers के feedback, और अगर customers के कुछ disputes है, उनको सुन सके, उनको solve कर सके, जिससे हम after sales के नाम पे भी जानते हैं, अगर आप कभी कोई biscuit का, कोई भी fast food या कोई भी items बगएरा देख रहे थे, जिससे चलो maggie का ही ले लो, या dark fantasy किसी का भी example ले लो, अगर आप उनका packets को ठीक से लेखेंगी, तो उल्टा फुल्टा गुमा के लेखेंगा, वहाँ पर कही ना कई feedback के लिए कुछ लिखा होगा, Instagram handle का address लिखा हो सकता है, Facebook page का address लिखा हो सकता है, और वो सुनना चाहते हैं अपने customers से, कि उनको इस product में क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, तो इससे क्या होता है, लेकिन improve further, who can improve further? Sellers and customers, they can express their feelings towards the product, और अगर कभी-कभी वो favorable होता है, तो जो sellers है, जो sellers है, लेकिन use those responses as their advertisement as well, is it clear? तो वैसा ही, अगर आपको ये चीज़े समझ में आ रही हैं, तो मैं आपसे request करूँगा कि आप comment section में जिरूर बताएगा कि आपको चीज़े समझ में आ रही हैं या, नहीं, is it clear? So, कहां थे हम लोग, yeah, feedback and provide avenues for dispute resolution, अगर कुछ problems हो जाती है, तो आप हर बाद directly थोड़ी case करने चले जाओगे, मान लो, आपने कोई product purchase किया, और वो product में कुछ खराबी निकली, तो फिर, direct मतब आप पहले seller के पास जाओगे, और direct court में case करने जाओगे, नहीं, पहले हम seller के पास जाएंगे, seller ही अगर उस product को repair कर देता है, हमें ठीक कर देता है, तो वस बात खतम ना, फिर क्यों हर बार court में जाना, is it clear? Right, so right to, right to, right to, right to herd, right, so right to herd is what customers, अपने feelings, express, express करेगा towards the product and जो sellers है, वो उन चीज़ों को consider करेंगे, next बच्चों बात करता है, right to redress, अब यहाँ बात आजाती है, complaints की, अब यहाँ बात आजाती है, एक proper mechanism के through problems को solve करवाने की, तो क्या हैं देखते हैं, consumers have right to seek compensation or remedies for faulty, unsatisfactory product or services, this includes right to refund, replacement or repairs, अगर आपका product खराब निकलता है, तो customers आपके किलाफ complain कर सकता है, court में जा सकता है, legal actions लिया जा सकता है, and that is what right to redress is all about, clear, हमारे India के case में पूराना Consumer Protection Act 1986 भी था, अभी नया वाला Consumer Protection Act भी आया हुआ है, हमारे पास, क्या कहता है, dispute forum, state commission, national commission, जैसे consumer dispute redressal agencies भी है, जहाँ पर कितना आपको compensation कितना आपका claim है, उसे साब से आप district level, state level, national level पर complaints भी फाइल कर सकता है, और आप जो भी उसके लिए जो valid compensation होगा, वो भी claim कर सकता है, so यह हैं बचो हमारा right to redress, is it clear, and the last right, जो आज के lecture के लिए है, that is right to a healthy environment, हर एक consumers को right हैं बचो कि वो एक healthy environment पे रहे, अगर आप consumer हो, तो आप expect करते हो, कि आपको, क्या कहता है, fresh water पीने के लिए मिले, साफ हवा आपको मिले, is it clear, तो अगर कोई भी producer, या कोई भी company, environment को बहुत जादा harm पहुचाती है, तो long term pay for market में survive नहीं कर सकती, government भी उनकी against actions लेती है, government action न ले, तो consumers खुद अपनी आवाज उठ पहा कर, ऐसे companies के against action लेने के लिए, government से appeal कर सकते है, so consumers have a right to access products and services that do not harm environment, इसलिए बहुत बार, companies अपने आपको ऐसे promote करती है, कि वो environment friendly है, उनके जो products है, वो environment friendly है, वो environment को minimum harm पहुचाती है, बिलकुल भी harm नहीं पहुचाती है, फिर वो environment की enough, enough measures adopt करते है, कि environment कैसे रहे, safe रहे लोगों के लिए, is it clear, this includes environment friendly options and the right to be informed about environment impacts of certain products, बहुत बार अगर आपने लेखा होगा, कि कहा जाता है, मतलब ये बच्चों का हमेशा एक favorite सा excuse होता है, कि एक paper बनाने के लिए इतना खर्चा होता है, इतने पेड़े काटे जाते है, तो companies अपने आपको कैसे market करती है, कि वो, क इकल गर रहे है, तो companies की ये भी एक strategy होती है, जो वो, customers को, लोगों को, public in general को implement करती है, कि हम, जितना natural resources यूज कर रहे है, उससे जादा हम environment के लिए कुछ कर रहे है, बहुत सारे companies, trees plants करती है, करती है नहीं करती है, जैसे मामाज, अर्थ का वगरा देखा होगा, उनकी generations और जो future generations है, उनको एक safe environment मिल सके, तो बच्छो ये तो था हमारे basic consumer rights जिसके regarding आज हमने discussion की, अब आप मुझे बताएगा कि आपको अगला topic कौन सा चीए, या फिर current जो चीज़े हैं, उसमें और क्या explanation में variations चाहिए, do let me know in comment section and share this video with your friends, clear? और मिलते हैं नेक्स क्लास में,